हेलो फ्रेंस, वेलकम टो ए 24 नॉलेजे, ओफिशल यूट्यूब चैनल, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अर्बन डवलपमेंट एंड हाउसिंग डिपार्टमेंट की नियू रिकुरूमेंट नॉटिफिकेशन के फॉर्म फिलप के बारे में, तो फ्रेंस यहाँ पा पोस्ट है, उसके लिए जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है, सभी डिटेल आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, अगर आप अप्लिकेबल है, अप्लाइ करना चाहते हैं, आउनलाइन आप इसमें अप्लाइ कर सकते हैं, बात करेंगे इसके अप्लाइ यह ओपन हो जाएगा, और यहाँ पर देखे कुछ बेसिक जनकरी आपको फिल करनी है, सबसे पहले है पोस्ट अप्लाइड फॉर, तो आप यहाँ पर सिविल, मेकेनिकल या इलेक्टिकल किसके लिए अप्लाइ करना चाहते हैं, इसके बार आपका नाम क्या है, तो आपका यहाँ पर mention करना है, आपकी DOB, date of birth क्या है, तो आप इस calendar पर किलिक करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरह का portal open होगा, यहाँ से आपकी जो भी date of birth है, वो आप यहाँ पर select कर सकते हैं, यह select करने के बाद, आपको यहाँ पर जो यह details हैं, यह आपके matriculation certificate के according आप यहाँ पर fill करेंगे, इसके बाद friends, आगर आप PH candidate है, तो आप इस पर click कर सकते हैं, आपके सामने यहाँ पर handicap का option आजाएगा, आप इन में से आप किस category में eligible है, वो आप select कर सकते हैं, इसके बाद friends, यहाँ पर percentage of आपको handicap बताना है, more या फिर less than, 40% आप यहाँ पर बताएंगे, अगर आ आप नहीं है, PH candidate आप इस पर untick रहने देंगे, आपका option यह बंद हो जाएंगे, इसके बाद आपका gender option है, जेंडर select करना है, category general है, तो जेंडर select कीजिए, EWS है तो EWS select कीजिए, अगर BC, SC, ST, जो भी candidate है, आपकी वो आप यहाँ पर select कर सकते हैं, इसके बाद friends, यहाँ पर ब यहाँ पर detail भी दी गई है, आप इस section को select करके check कर सकते हैं, इसके बाद friends, अगर आप grand children है, freedom fighter के, तो आप इस condition पर, इस option पर click करेंगे, नहीं तो आप इसको untick रहने देंगे, इसके बाद friends, आपकी जो भी mail ID है active and valid, वो आप यहाँ पर fill करेंगे, और यह बिलकुल active होनी च इसलिए आप यहाँ पर अभी कैसा भी password एक generate कर दीजिए, कोशिच कीजिए alpha numerical password बनाने की, अगर कोई error आएगा, तो मैं आपको बताऊँगा, कोई error आता है, तो नहीं आता है, तो आप alpha numerical password यहाँ पर बना सकते हैं, इसके बाद friends, यह capture code आपको fill करना है, और detail को एक बाद च आएगा, password आपने बनाया ही होगा, और इसके थुरू आप यहाँ पर user ID और password और capture code आपकर login कर सकते हैं, user ID अगर आपने यहाँ पर note down नहीं भी की है, तो friends, आपको SMS और mail दोनों ही आजाते हैं, उस condition में आप यहाँ पर details को fill करके login कर सकते हैं, इसके बाद friends, next option आपको mobile number का, तो आपका जो भी mobile number है, उसे verify करना बहुत जरूरी है, इसके लिए आपको एक option मिलता है, generate OTP का, आप इस section पर click करेंगे, इसके बाद friends, एक OTP आपकी register mobile number पर send हो जाएगी, और जो OTP है, वो friends, जैसे ही आपके पास आती है, वो friends, आपको validate करनी होगी, और इस चार digit की रहेगी, तो आपको आपके mail ID, आपके जो SMS पर mobile पर मिल जाता है, आप इसको यहाँ पर fill करेंगे, तो friends, यहाँ पर कुछ इस तरह का, आपको option देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पर OTP fill करनी है, और click करना है verify option पर, इसके बाद friends, आपका जो यह form है, यह open हो जाएगा, इसके बाद friends, आपकी कुछ detail जो है, वो automatic आपको fill up मिलेंगी, आपका अधार number का option है, यह virtual ID का option है, आप अपना अधार card यह virtual ID number दे सकते हैं, आपका जो भी पूरा address है, जो भी आप लिखते हैं, वो आप यहाँ पर mention कर सकते हैं, पूरा address आप लिखेंगे, इसके बाद आप आप यहाँ पर pin code mention करेंगे, अगर आपका correspondence and permanent same है, तो आप same as पर click कर सकते हैं, अगर यह अलग-अलग है, आप manual entry कर सकते हैं, मैंने sample के तोर पर password आपका जो है address लिखा है, आपको पूरा address यहाँ पर mention करना होगा, इसके बाद friends, अगर आप बिहार के निवासी हैं, तो yes करे हैं, अगर आप बिहार निवासी नहीं है, तो आप यहाँ पर no करेंगे, और इसके बाद friends, nationality आपको select करनी है, आपका कोई भी identification mark, कोई भी cut का निशान है, mole है, या फिर burn का निशान है, आप दे सकते हैं या नहीं है, तो आप यहाँ पर no mark करके save कर देंगे, इसके बाद friends, आपके दो step complete हो जाएंगे, education qualification section पर आपको click करना है, अब यहाँ पर details देखिए, आपको क्या क्या फिल करनी है, सबसे पहले है, आपका यहाँ पर metric की detail, तो आपको यहाँ पर board का नाम, आपका institute, government है, private है, state आपने जहां से यह pass out किया है, इसके बार specialization बन रहेगी, आपकी year of passing आपका क्या है, वो आपको fill करना है, इसके बार आपका percentage of marks आपको यहाँ पर fill करने है, ऐसे ही diploma आपने किस university से किया है, आपका institute का type क्या है, state किस state से आपने यह pass किया है, ऐसे ही specialization आपको select करनी है, year of passing आपको select करनी है, और इसके बार friends, यहाँ पर आपको percentage of marks आपको enter करन इसके बाद signature अप्लोड करने है, यहाँ पर JPG format में आप अप्लोड करेंगे, size आपको दिया गया है, photo को 50 KB, signature का 20 KB से, इससे कम अपनी photo and sign रखें और यहाँ पर upload करें, तो friends, photo and sign का जब आपको यहाँ प्रिव्यू मिल जाएगा, इसके बाद आप यहाँ पर check कर सकते हैं, य upload हो गया है, इसके बाद आप go to home पर click करेंगे, आपके यहाँ तक यह option complete हो चुके हैं, इसके बाद है document section आप इस पर click करने वाले हैं, अब यहाँ पर आपको documents अप्लोड करने हैं, अब documents जो आप upload करेंगे, size आपका 400 KB से कम होना चाहिए, PDF format में आप upload करने वाले हैं, जो ज यहाँ फिल करेंगे, metric और diploma की जो मारशीट है, certificate है वो upload करना जरूरी है, अगर आप बिहार निवासी है तो अपना residential या फिल कास certificate या EW certificate भी upload कर सकते हैं, तो friends यहाँ पर जब आपके documents upload होंगे, आपको uploaded successfully का message मिल जाएगा, आप इसे OK कर सकते हैं, आप चाहे तो अपनी file को view कर सकते हैं, हटाना चाहे हटा सकते हैं, इसके बाद जब आपका यहाँ पर upload हो चुका है, आप इसको यहाँ से close कर देंगे, इसके बाद friends से यहाँ पर देखिए, आपके यह option complete हो चुके हैं, और डोडो document आपने upload किये हैं, वो भी यहाँ complete हो चुके हैं, आपको photo यहाँ देखने को मिल जाएगी, इसके बाद आपको validate करनी है, आपकी mail ID, इसके लिए friends से जो भी mail ID है, उस पर आप generate करेंगे, OTP आपके OTP जाएगी, वो जो OTP जाएगी वो आपको यहाँ पर verify करनी होगी, verify करने के बाद ही आपका जो next option है, यह आपका open होगा, इसके बाद friends से यह आपके पास mail ID पर कोई OTP नहीं आई है, तो registration की details आपके पास आती है, वो registration की details में आप जाएगे, तो आपको वहाँ पर OTP मिल जाएगी, इसके बाद last option है, finalize application form का आप इस section पर click करेंगे, इसके बाद friends से यहाँ पर आप चाहें, तो click here to preview पर आप click करेंगे, आपने जो भी करने के बाद आप कोई भी edit नहीं कर पाएंगे, इसलिए preview वाले tab को check करना और देखना बहुत जरूरी है, इसके बाद friends से आपका जो final printout है, वो आपके सामने open हो जाएगा, आपको यहाँ पर अगर PDF 24 का option नहीं मिलता है, आप यहाँ पर इसको download कर सकते हैं, Google से install कर सकते हैं तो यहाँ पर friends से हमने इस वीडियो बात की, नगर विकास, आकास, विभाग के यहाँ पर form के बारे में, जो की JE vacancy के लिए निकाला गया है, step by step process के बारे हमने इस वीडियो में बात की है, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है, तो like, subscribe, share जरू किजेगा, बाकी क जानकारी के लिए ऐसे ही बने रही हमारे साथ, देखते रही हमारा यूटूब चैनल, and last, thanks for watching.